हेलो स्टूडेंट्स, हम ओबीजी के जो टॉपिक्स चल रहे थे अपने, उसमें कुछ दिनों पहले एबॉर्शन का टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था, जिसमें इंडक्शन ऑफ लेबर शुरू किया था और उसमें भी हमने MTP एक्ट के बारे में पढ़ लिया था लास्ट वीडियो में। अब जो इसमें एबॉर्शन में जो लास्ट अब बचा है, इसमें दो टॉपिक्स बचे हैं। मीन मीन्स एक तो है Medical Termination of Pregnancy, यानी जो मेथड्स हैं जो प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने में जो मेथड्स यूज़ आते हैं वो बचे हैं। दूसरा इसका जो नर्सिंग मैनेजमेंट है एबॉर्शन का, ये बचा है। तो इन दोनों को मैं दो वीडियोस में कंप्लीट करूंगा। तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे methods of termination of pregnancy. तो इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट है, medical termination of pregnancy is legally permitted up to twenty weeks of gestation. जो इंड्यूस एबॉर्शन होता है, जो लीगल एबॉर्शन कराया जाता है, वो कब तक कराया परमिट होता है? ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू वीक्स तक। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, abortion can be perform either medically और सर्जिकली, यानी कि जो एबॉर्शन का प्रोसीजर है ये दो तरह से कर सकते हैं, एक तो मेडिकली कर सकते हैं, दूसरा सर्जिकली। मीन्स ये है कि ड्रग्स के थ्रू अगर एबॉर्शन करवा रहे हैं तो उसको बोलेंगे मेडिकली, और इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करके अगर एबॉर्शन हो रहा है तो उसको बोलेंगे सर्जिकली। ओके, सो दोनों ऑप्शन है यहाँ। नेक्स्ट पॉइंट है, the choice of method will depend on the duration of pregnancy. अब यहाँ पे दो ऑप्शन तो हैं, मेडिकली भी और सर्जिकली भी, बट ये डिपेंड करता है, जो सोर्स है वो डिपेंड करता है किस पे, प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन पे, कि प्रेगनेंसी कौन से ट्राइमेस्टर में है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में है या सेकंड ट्राइमेस्टर में है, इस पे बेस करता है ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट वन है, pregnancy termination perform in first trimester is safer than in second trimester. Pregnancy को एबॉर्ट करना फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ज़्यादा सेफ होता है in comparison to second trimester. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में कॉम्प्लिकेशंस कम देखने को मिलती है। अगर एबॉर्शन फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही हो जाएगा तो कॉम्प्लिकेशंस होने के कम चांस होंगे। ओके, सो ये इसके इंट्रोडक्शन की बात हो गई methods of Termination of pregnancy. Okay, अब इसके बाद नेक्स्ट वन अपन बात करते हैं इसके कौन-कौन से मेथड्स होते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे methods used in first trimester, यानी जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मेथड्स यूज किए जाते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें पहला है Medical Abortion, यानी जब ड्रग्स का यूज करके एबॉर्शन किया जाता है तो उसको बोलते हैं Medical Abortion. जैसा यहाँ पे लिखा है, medical abortions are non surgical abortions that use drugs and are only effective in first trimester. जो Medical Abortion होता है इसमें ड्रग्स का यूज़ किया जाता है, बट इस तरह का जो एबॉर्शन का टाइप है, ठीक है, ये जो पॉइंट है एबॉर्शन का, ये सिर्फ इफेक्टिव होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही। ओके, सेकंड ट्राइमेस्टर में इतना इफेक्टिव नहीं रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट अब इसमें है कि कौन-कौन सी ड्रग्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं एबॉर्शन के लिए। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन आता है, एक तो है Mifepristone और एक है Misoprostol. इन दोनों ड्रग्स का कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिया जाता है एबॉर्शन के लिए, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, this combination is safe method for terminating early pregnancy up to nine weeks of gestation, यानी कि जो शुरू की नाइन वीक्स की प्रेगनेंसी होती है उस टाइम ये कॉम्बिनेशन की ड्रग्स देकर एबॉर्शन कराना बहुत सेफ होता है। ओके, जो अर्ली प्रेगनेंसी होती है नाइन वीक्स की। नेक्स्ट पॉइंट है Mifepristone blocks progesterone results in necrosis and detachment of placenta. अब ये जो ड्रग्स का कॉम्बिनेशन दिया जा रहा है इनमें इनका क्या एक्शन होता है, जो Mifepristone होती है ये क्या करती है, ये प्रोजेस्ट्रॉन को ब्लॉक कर देती है, ठीक है। जो एंडोमेट्रियम सॉरी जो मायोमेट्रियम है या डेसिडुआ है उस पे जो प्रोजेस्ट्रॉन के रिसेप्टर्स होते हैं उनको ये ड्रग ब्लॉक कर देती है। कौन सी ड्रग? Mifepristone, ठीक है। जिस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलता है, जो मायोमेट्रियम है उसमें नेक्रोसिस होने लग जाता है और जो प्लेसेंटा है उसमें नेक्रोसिस होने लग जाता है और प्लेसेंटा का डी अटैचमेंट हो जाता है। अगर प्लेसेंटा को प्रॉपर सप्लाई नहीं मिलेगी तो क्या होगा, नेक्रोसिस होगा, डी अटैचमेंट हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है प्रोजेस्ट्रॉन यहाँ क्या करता है, प्रेगनेंसी को डेवलप करता है, मायोमेट्रियम को डेवलप करता है प्रेगनेंसी के लिए, ठीक है। बट अगर यहाँ पे प्रोजेस्ट्रॉन ही ब्लॉक हो जाएगा तो क्या होगा, प्रेगनेंसी आगे कंटिन्यू नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट है इसके बाद मिसोप्रोस्टोल यहाँ क्या करता है, Misoprostol binds to myometrium cells, causes strong contraction and cervical softening and dilation. जो मिसोप्रोस्टोल ड्रग है ये क्या करती है, मायोमेट्रियम में कॉन्ट्रेक्शन कोज करती है। जो मिसोप्रोस्टोल है कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स का एनालॉग होता है। ओके, तो ये क्या करता है, मायोमेट्रियम में कॉन्ट्रेक्शन करता है और दूसरा सर्विक्स को डायलेट करता है। ओके, सो ये दोनों कॉम्बिनेशन में ड्रग देंगे तो एबॉर्शन हो जाएगा अर्ली प्रेगनेंसी में। कैसे होगा, Mifepristone तो क्या करेगी, प्रोजेस्ट्रॉन को ब्लॉक करेगी, प्लेसेंटा में नेक्रोसिस करेगी, उसका डिटैचमेंट होगा। मिजोप्रोस्टोल क्या करेगी, जो मायोमेट्रियम है उसमें कॉन्ट्रेक्शन प्रोड्यूस करेगी, दूसरा सर्विक्स को डायलेट करेगी। ओके, तो इस तरह से एबॉर्शन यहाँ पे होगा। तो ये तो बात हो गई Medical Abortion की। अब बात करते हैं सर्जिकल एबॉर्शन की। अगर जो Medical Abortion है वो अगर फेल हो जाए, यानी काम नहीं करे Medical Abortion, तो उस टाइम सर्जिकल एबॉर्शन या सर्जरी का यूज़ किया जाता है। तो इसमें जो सर्जिकल एबॉर्शन है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, इसमें तीन सर्जरी आती है, ठीक है, या तीन प्रोसीजर आते हैं यहाँ पे। फर्स्ट वन है इसमें मैनुअल वैक्यूम एस्पायरेशन। ओके, ये क्या होता है? It is a quick and effective method of abortion up to twelve weeks, यानी कि जो शुरू की बारह वीक की जो प्रेगनेंसी है उसके अंदर अगर एबॉर्शन करा रहे हैं तो उसमें बहुत इफेक्टिव होता है ये प्रोसीजर। नेक्स्ट पॉइंट है, इन दिस प्रोसीजर फीटस और embryo, placenta and membranes are removing by suction using a manual syringe through a thin opening of undilated cervix. इसका मतलब ये है कि जो अनडायलेटेड सर्विक्स है, यानी जो सर्विक्स है उससे एक नीडल की या जो सिरिंज है, ठीक है, उसको अंदर इंसर्ट कराया जाता है। जो नॉर्मली अपना जो इंजेक्शन आता है वैसी एक सिरिंज होती है, ओके, इस टाइप की, जिसको जो है यूट्रस के अंदर इंसर्ट कराया जाता है यहाँ से, और मैनुअली जैसे अपन जब इंजेक्शन को एस्पायरेट करते हैं, पीछे की तरफ खींचते हैं, वैसे ही अंदर इंसर्ट करा के नीडल को और जो भी अंदर के प्रोडक्ट है उसको एस्पायरेट कर लिया जाता है सिरिंज के थ्रू। ओके, तो इस प्रोसीजर को बोलते हैं मैनुअल वैक्यूम एस्पायरेशन। नेक्स्ट यहाँ पे सर्जिकल प्रोसीजर है सक्शन इवाकुएशन। अब इसमें क्या करते हैं, it consist of a suction machine attach with a cannula. अब इसमें क्या होता है कि एक सक्शन मशीन होती है, उसमें केनुला अटैच होता है, ठीक है। Misoprostol 400 milligram is given vaginally three hours prior to suction to produce effective dilation of cervix. यानी कि जो ये प्रोसीजर करा जा रहा है उससे तीन घंटे पहले, ठीक है, सर्जरी से तीन घंटे पहले यहाँ पे मिजोप्रोस्टोल है पेशेंट को दी जाती है। क्यों दी जाती है? क्योंकि मिजोप्रोस्टोल क्या करेगी, सर्विक्स को डायलेट करेगी। ओके, तो अब इस प्रोसीजर में क्या किया जाता है, इसमें एक सक्शन मशीन होती है जिससे एक केनुला अटैच होता है। इस केनुला को यूट्रस में इंसर्ट कराया जाता है और इस केनुला के थ्रू सारी जो भी अंदर का प्रोडक्ट है उसको सक्शन किया कर, कर लिया जाता है, ठीक है, ये इस प्रोसीजर में होता है। नेक्स्ट है इसके बाद प्रोसीजर डायलेटेशन एंड इवाकुएशन। अब इसमें क्या होता है, it is commonly use for late first trimester और अर्ली सेकेंड ट्राइमेस्टर।
ये जो प्रोसीजर है ये कब इफेक्टिव होता है या किया जाता है, जो लेट फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, आखिरी का जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है जैसे कि ट्वेल्व वीक्स के आसपास, ठीक है, या जो अर्ली सेकंड ट्राइमेस्टर है, ठीक है, उस टाइम ये प्रोसीजर इफेक्टिव होता है, उस टाइम ये परफॉर्म किया जाता है। अब इसमें करते क्या है, It consist of dilation of cervix and evacuation of conceptual product from the uterus. जैसे सक्शन इवाकुएशन है वैसे ही सेम प्रोसीजर है ये भी। इसमें क्या करते हैं कि जो सर्विक्स है उसको डायलेट करते हैं और जो आ, मतलब सक्शन सक्शन मशीन है उससे अंदर से प्रोडक्ट को बाहर सक्शन आउट कर लिया जाता है। ओके, सेम वही प्रोसीजर है, बट ये लेट ट्राइम फर्स्ट ट्राइमेस्टर में या जो है सेकंड ट्राइमेस्टर में किया जाता है ये प्रोसीजर। नेक्स्ट पॉइंट है इसके बाद, some doctors use a hollow hollow spoon shape knife और curette to remove all tissue by scraping uterine wall. अब यहाँ पे अगर जो डॉक्टर्स है, कुछ डॉक्टर्स क्या करते हैं, सक्शन मशीन का यूज़ नहीं करके यहाँ पे क्या करते हैं, क्यूरेटर का यूज़ करते हैं। इस तरह का जो क्यूरेटर होता है उसका यूज़ करते हैं। अब इसका करते क्या है, इसको क्यूरेटर को अंदर इंसर्ट कराया जाता है यूट्रस में और जो वाल है, जो यूट्राइन वाल है उसको स्क्रैप किया जाता है, ठीक है। स्क्रैप करके जो भी टिश्यू उससे अटैच होते हैं उनको बाहर ले लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, if curettes are used instead of suction method is called dilation and curettage. जैसा मैंने आपको बताया कि अगर सक्शन मशीन की जगह क्यूरेटर का यूज़ कर रहे हैं यूट्राइन वाल से अंदर के प्रोडक्ट्स को रिमूव करने के लिए, तो उस प्रोसीजर को क्या बोलेंगे, डायलेशन एंड क्यूरेटेज। वो था डायलेशन एंड इवाकुएशन जिसमें सक्शन मशीन का यूज़ हो रहा था, और अगर क्यूरेटर का यूज़ हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, dilation and curettage. Okay, next point है, dilation and evacuation preferred over dilation and curettage because it cause less discomfort and is less costly. जो इवाकुएशन वाला प्रोसीजर है इसको क्यूरेटेज से ज़्यादा प्रीफर किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि इसमें एक तो डिस्कम्फर्ट कम होता है, दूसरा ये सस्ता पड़ता है, ओके, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता, इसलिए डायलेशन एंड इवाकुएशन ज़्यादा परफॉर्म किया जाता है। ओके, सो ये बात हो गई जो मेथड्स फर्स्ट ट्राइमेस्टर में यूज़ किए जाते हैं, मेडिकल एंड सर्जिकल। अब बात करते हैं अपन सेकंड ट्राइमेस्टर में जो मेथड्स यूज़ किए जाते हैं उनकी।
तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है from nine weeks to forty weeks an abortion is perform by dilation and suction curettage procedure. यानी कि जो नाइन वीक्स से यानी early first trimester sorry late first trimester से जो अर्ली सेकेंड ट्राइमेस्टर का पीरियड है, नौ वीक से चौदह वीक का, फर्स्ट ट्राइमेस्टर बारह वीक का होता है, ठीक है, और बारह वीक के बाद फिर सेकेंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है। ओके, सो यहाँ पे जो अगर वीक है उनमें अगर जो सर्जरी की जाती है वो कौन सी की जाती है, dilation and suction and curettage procedure. कहने का मतलब ये है कि पहले तो डायलेट करके सक्शन कर लिया जाता है, फिर अगर कोई प्रोडक्ट अंदर बच जाए, ठीक है, लाइक जो है प्लेसेंटा के कुछ पार्ट है, टिश्यूज़ है, वो अटैच रहे यूट्राइन वाल से, तो उनको क्यूरेट की हेल्प से स्क्रैप करके बाहर निकाल लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट है after fourteen weeks by dilation and evacuation, यानी चौदह वीक्स के बाद में Dilation and Evacuation प्रोसीजर किया जाता है। मोस्टली जो Dilation Evacuation है ये सेकंड ट्राइमेस्टर में ही परफॉर्म होता है। ओके, नेक्स्ट वन है after twenty weeks by oxytocin infusion and hysterotomy. अगर बीस वीक्स से ज़्यादा हो जाए, मैंने आपको बताया ट्वेंटी से ट्वेंटी टू वीक्स तक एबॉर्शन लीगल होता है, तो अगर ट्वेंटी वीक्स से ऊपर की प्रेगनेंसी हो गई तो उस टाइम ऑक्सीटन ऑक्सीटोसिन इन्फ्यूजन यहाँ पे दे सकते हैं और हिस्टेरोटोमी दे सकते हैं। तो इसमें फर्स्ट वन है ऑक्सीटोसिन इन्फ्यूजन। जो ऑक्सीटोसिन होता है आपको पता है जन नॉर्मल लेबर में भी ये मीन्स अपनी बॉडी रिलीज करती है और ये क्या करता है, यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पे अगर 20 वीक से ज़्यादा की प्रेगनेंसी है तो क्या करेंगे, ऑक्सीटोसिन का इन्फ्यूजन देंगे, जिससे क्या होगा, कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे और कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट होंगे तो उससे कॉन्सेप्चुअल प्रोडक्ट बाहर आ जाएगा। ओके, और सेकंड यहाँ पे प्रोसीजर है हिस्टेरोटोमी। ये क्या होता है, this method is similar to caesarean section, uterus is open through a small abdominal incision. जो हिस्टेरोटोमी का प्रोसीजर है ये सिजेरियन सेक्शन की तरह ही होता है। इसमें क्या किया जाता है कि जो यूट्रस होता है उसको कट किया जाता है, ओके, ओपन किया जाता है, जैसे सिजेरियन सेक्शन में करते हैं, जो यूट्रस होता है उसको कट करके और वहाँ से बेबी को बाहर निकाल लिया जाता है। सेम इसमें क्या करते हैं, कट करते हैं चीरा लगा के, ठीक है, और जो भी अंदर का कंसेप्चुअल प्रोडक्ट है उसको बाहर निकाल लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है it use when all the methods fail. ये प्रोसीजर कब यूज़ किया जाता है, जब जो दूसरे प्रोसीजर हैं सर्जिकल या मेडिकल प्रोसीजर्स वो अगर काम नहीं करे या फेल हो जाए। ओके, सो ये बात हो गई methods of medical termination of pregnancy. अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you. तो ये एबॉर्शन के टॉपिक में यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका नर्सिंग मैनेजमेंट पढ़ा दूंगा। ओके, तो ये एबॉर्शन का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। Thank you.